तो प्यारे बच्चों, आओ चलते हैं चुन्नू और मुन्नू की नानी के पास और सीखें रोटी कैसे बनती है।
सुनो ध्यान से चुन्नू और मुन्नू की ये बातें। चुन्नू और मुन्नू थे दो प्यारे भाई, आकर बैठे पास नानी के ले रोटी की थाली। चुन्नू बोला नानी से, एक उलझन सुलझाओ जी, प्यारी नानी ये रोटी कहाँ से आती है, बात हमें समझाओ जी। प्यारी नानी हंसने लगी, बात पते की कहने लगी, धरती माँ की गोद में गेहूँ को बोया जाता है। अब बोला मुन्नू नानी से, गेहूँ को कौन बोता है? प्यारी नानी कहने लगी, किसान, जो हम सबके अन्नदाता कहलाते हैं। सुनो एक बात गौर से, अपने बच्चों की तरह ये धरती माँ गेहूँ के रूप में सोना उगाती है। तभी तो किसान यह मधुर गीत गाते हुए मेहनत करते जाते हैं। मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। चुन्नू बोला नानी से, फिर गेहूँ कैसे उगाया जाता है? तो नानी बोली, गेहूँ ऐसे उगा, ऐसे उगा, ऐसे उगा जी, गेहूँ ऐसे कटा, ऐसे कटा, ऐसे कटा जी, गेहूँ ऐसे पिसा, ऐसे पिसा, ऐसे पिसा जी, आटा ऐसे बना, ऐसे बना, ऐसे बना जी, रोटी ऐसे बेली, ऐसे बेली, ऐसे बेली जी, रोटी ऐसे पकी, ऐसे पकी, ऐसे पकी जी, और रोटी ऐसे खाई, ऐसे खाई, ऐसे खाई जी। चुन्नू मुन्नू बोले, क्या बात, क्या बात, क्या बात। तो मेरे प्यारे बच बच्चों, आप सबको Baisakhi पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। यह पंजाब का प्रमुख त्यौहार है। अन्न यानी कि अनाज इसी की देन है। तो बच्चों, अन्न और अन्नदाता का सम्मान करें, स्वच्छ रहें, पौष्टिक खाएं, स्वस्थ और व्यस्त रहें। धन्यवाद।